नमस्कार दोस्तों श्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल ग्यान गंगा ओनलाइन क्लासेस में और यूके सेसी अधिनस चैन आयक द्वारा एक लिए टेस्ट निउज निकल के आ रही है जिसमें उन्होंने कहा है कि पंद्रसो पदोपर जो विगयप्ती जा रही थी लौकडाउन से पहले स्मार्च बाईस मार्च से पहले जब लौकडाउन हों था तो उसस्तोंपर स्वixíप्ती पर ऑविदन बंद कर दे गए थे आवेदन परक्रिया बंद कर दे गए थी अब निकल के आ रही है कि आठ जुन से जब अनलोग फर्स्ट स्टार्ट हुआ उसके बाद से आयोग ने कहा है कि हम आवेदन परक्रिया चल्द ही सुरू कर देंगे एक सप्ता के भीतर भीतर आये देखते उसके बारे में प लोगडाउन के दोरान पंद्रा पंद्रा सो पदों पर के लिए विगेपती परक्रिया इस्तेगित की गई थी इन पदों के साथ अन्य नए पद के लिए जल्द ही आवेदन परक्रिया शुरू कर दे जाएंगे अनलोग वन में साइबर कैफे खुल रहें जिससे अब हुआ था 22 से उसमें साइबर केफे मार्केट पूरा बन था तो अभ्याटियों को दिक्कत हो रही थी इसलिए आयोग ने 23 स्मार्च से सारे पदों पर जो पंद्रा सो पद निकले थे उस पर आवेदन परक्रिया बंद कर गई थी जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि क क्या क्या पद थे उसमें जो पद थे वो थे 1500 पद थे जो 22 मार्च के बाद से लोगडाउन शुरू हुआ था तो 23 मार्च से तीन अलग लग बिकेप्ते थी जिन पर आवेदन बंद कर देगे थे उसके अंदर था डाटा इंट्री ऑपरेटर परदरशन या निरिक्षक पस डाउन फर्स्ट में आवेदन परक्रिया बंद कर दी गई थी कोरोना संक्रमण के कारण अब वो सारी भरती परक्रिया फिर से शुरू कर दी जाएगी और यह कहा है कि 15 जून से आप यावे देख सकते हैं कि 15 जून से स्टार्ट कर दिया जाएगा 15 से 20 जून के अंदर अंदर यह सब कुछ स्टार्ट कर दिया जाएगा और 15 से और 20 जून के अंदर एक सब्ता के अंदर अंदर भरती परक्रिया सारी शुरू कर दी जाएगी इसके अंदर खबर निकल के आ रही है कि उसमें डेट सो यानी 125 या डेट सो के आसपास जेए की जूनियर इंजिनेर की पद भी हो सकते हैं तो आप अपनी तायरी को जारी रखें और इससे जुड़ी हर जानकरी जो भी जानकरी आयोग देगा आम आप तक जरूर पहुचाएंगे आप अप चैनल से जुड़े रहें धन्यवाद